हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel cool boy Kulveer में। आज का जो वीडियो, ये वीडियो हरियाणा CET mains की जो हमारी practice set सीरीज चल रही है तो उसका तिहत्तरवां practice set है। इससे पहले बहत्तर practice set आपको करवा चुके हैं और ये सीरीज हमारी लगातार एग्जाम तक चलेगी, तो हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए। काफ़ी अच्छे वीडियो आपको देखने को मिल रहे हैं और अच्छा मटेरियल आपके लिए लेकर आ रहे हैं लेटेस्ट पैटर्न के ऊपर। जिसने भी पीछे वाले वीडियो नहीं देखे हैं, लगभग सभी टॉपिक जो नए पैटर्न पे थे वो हम आपको कवर करवा चुके हैं, तो एक बार चैनल की Playlist ज़रूर चेक कर लें। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया, वहाँ से आप इनको देख लें। साथ ही इन वीडियो की पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो इसके लिए आप हमारा Telegram Group ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पे इन वीडियो की पीडीएफ भी आपको मिल जाएगी। Cool Boy Kulbeer लिख के आप टेलीग्राम पे सर्च करें और वहाँ से चैनल को ज्वाइन कर लें, ठीक है। तो ज़्यादा समय आपका ख़राब करेंगे नहीं, सीधे टॉपिक पे आएंगे। और जो हमारे टॉपिक चल रहा है अभी फिलहाल कंप्यूटर स्पेशल क्लास चल रही है, 500 प्लस क्वेश्चन इन वीडियोज़ में आपको मिल जाएंगे। तो ये वीडियोज़ आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कंप्यूटर के क्वेश्चन इनसे बाहर नहीं आने वाले, तो आप इन वीडियो को अच्छे से कर लेना। ये पाँच से छः वीडियो हैं, इनके अलग से Playlist बना दूंगा जिस दिन ये लास्ट वीडियो होगी। कल इनकी एक लास्ट वीडियो आएगी कंप्यूटर की, तो कल जो कंप्यूटर का पार्ट जो कंप्लीट हो जाएगा, एक अलग से Playlist बना दी जाएगी, ठीक है। तो चलिए ज़्यादा समय आपका ख़राब करते नहीं, शुरू करते हैं, ठीक है। निम्न में से कौन सा सॉफ्टवेयर अंतिम उपयोगकर्ता और हार्डवेयर के बीच एक एक इंटरफेस के रूप में कार्य करता है? तो कौन सा करता है? ये करता है आपका सिस्टम सॉफ्टवेयर दोस्तों, ठीक है। ए ऑप्शन हो जाएगा राइट आंसर। निम्न में से कौन सा सिस्टम सॉफ्टवेयर के लिए सही नहीं है? बात करें सिस्टम सॉफ्टवेयर की, तो सिस्टम सॉफ्टवेयर एक विशिष्ट उद्देश्य के लिए बनाया गया सॉफ्टवेयर है, तो ये गलत है, ठीक है, डी ऑप्शन नहीं आएगा। उसके बाद है रोबोटिक्स खालिस्तान एप्लीकेशन का एक उदाहरण है। तो रोबोटिक्स किसका उदाहरण है? ये है सिमुलेशन सॉफ्टवेयर का। वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर में शामिल नहीं है, कौन सी चीज़ इनमें से शामिल नहीं है? तो बात करें नोटपैड तो शामिल है, लोटस वर्ड प्रो भी शामिल है, वर्डपैड भी, की नोट्स जो है ये शामिल नहीं है, तो डी ऑप्शन हो जाएगा इसका। उसके बाद है स्लाइड के रूप में पाठ चित्रों का उपयोग करके जानकारी प्रदर्शित करने के लिए किस प्रकार के एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का उपयोग किया जाता है? तो किसका प्रयोग करते हैं? ये करते हैं प्रेजेंटेशन सॉफ्टवेयर का दोस्तों, ठीक है। प्रेजेंटेशन सॉफ्टवेयर होता है जिसमें क्या करते हैं, पाठ के चित्रों का उपयोग करके जानकारी प्रदर्शित की जाती है। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर जो सदस्यता द्वारा क्लाउड के माध्यम से किसी संगठन द्वारा दूरस्थ रूप से प्रबंधित किया जाता है उसे खालिस्तान के रूप में जाना जाता है। तो ये जानते हैं होस्ट किया गया एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, ठीक है। उसके बाद निम्नलिखित में से कौन ऑपरेटिंग सिस्टम की विशेषता नहीं है? तो बात करें इनमें से ऑप्शन सी देखिए आपका अधिकृत एक्सेस को रोकना, ठीक है, ये गलत है, बाकी सारे आपके तीनों सही हैं। निम्न में से कौन एक प्रकार का ऑपरेशन सिस्टम नहीं है या ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? तो कौन सा नहीं इनमें से बात करें, देखिए बैच ऑपरेटिंग सिस्टम होता है, वितरित ऑपरेटिंग ये सिस्टम ये भी होता है, टाइम शेयरिंग ऑपरेटिंग सिस्टम ये भी होता है। डी ऑप्शन देखिए रियल डाउन टाइम ऑपरेटिंग ये नहीं होता, ठीक है, तो डी ऑप्शन हो जाएगा इसका राइट आंसर। निम्न में से कौन रियल टाइप ऑपरेटिंग सिस्टम से संबंधित नहीं है? तो इनमें से कौन सा नहीं हो जाएगा?
ऑप्शन डी की बात करें, लोकस सिस्टम जो है ये इनमें से इम्पोर्टेंट नहीं है, ठीक है, डी ऑप्शन हो जाएगा। निम्न में से कौन एक ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है, कौन सा नहीं है? तो ये हो जाएगा ट्रोजन हॉर्स, ठीक है, डी ऑप्शन। उसके बाद है निम्नलिखित में से किस सॉफ्टवेयर के अतिरिक्त नहीं कहा जा सकता, किसको नहीं कहा जा सकता इनमें से? तो ऑप्शन देखिए यहाँ पे कौन कौन से हैं। सबसे पहला है कार्यक्रम अतिरिक्त, उसके बाद है आपका मॉड्यूलर अतिरिक्त, फंक्शनल अतिरिक्त या फिर टेम्पोरल। तो डी ऑप्शन हो जाएगा, टेम्पोरल अतिरिक्त नहीं होता, ठीक है। रिकवरी ब्लॉक योजना के लिए निम्नलिखित में से कौन सा सही है, कौन सी हो जाएगा इनमें से? इसमें दिए गए कार्य के तीन तत्व होते हैं, एक प्राथमिक मॉड्यूल होता है, एक स्वीकृत परीक्षण होता है, एक वैकल्पिक मॉड्यूल होता है। तो पहला ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर ए आर एक संकुचित फाइल है जो संकुचित रूप से एक या अधिक अन्य फाइलों और फोल्डरों को रखती है। तो आर ए आर क्या होता है? बात करें आर ए आर की, ये फाइल आपने देखी होगी, तो इसका मतलब होता है रोसल आर्काइव कंप्रेस्ड फाइल, ठीक है, बी ऑप्शन हो जाएगा रोसल आर्काइव कंप्रेस्ड फाइल। ऐसे क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को जरूर मिलेंगे। खालिस्तान असेंबली भाषा का मशीन कोड में अनुवाद करता है, कौन करता है ये? असेंबलर करता है दोस्तों, सी ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। पेज फॉल्ट खालिस्तान है, क्या हो जाएगा? तो ये हो जाएगा पेज जो मेमोरी में नहीं है उस तक पहुंच पाना, उसको बोलते हैं पेज फॉल्ट, ठीक है, बी ऑप्शन। उसके बाद यहाँ पे मिलान करना है, जॉयस्टिक क्या होता है, लाइट पेन क्या होता है, स्कैनर क्या होता है। तो बात करें इनमें से, देखिए जॉयस्टिक जो होता है वो कर्सर की गति को नियंत्रित करने के लिए उपयोग किया जाता है, ठीक है, बी ऑप्शन हो जाएगा। लाइट पेन जो होता है आपका, ये कंप्यूटर मॉनिटर पर चित्र बनाने के लिए उपयोग किया जाता है, और स्कैनर जो होता है ये छवियों को लेने और उन्हें डिजिटल फाइल स्वरूप में बदलने के लिए उपयोग किया जाता है। तो देखिए एक ही क्वेश्चन में आपके कितने क्वेश्चन बन गए हैं, तो ऐसे क्वेश्चन इनको जरूर कर लें। इसका जो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद इंटरनेट पर उपयोगकर्ता की गतिविधि पर निगाह रखता है और उस जानकारी को वास्तव में किसी अन्य व्यक्ति तक पहुंचाता है, तो उसको क्या बोलेंगे? उसको बोलते हैं दोस्तों स्पाईवेयर, ठीक है। क्या होता है? स्पाईवेयर। डीईएस मानकों के अनुसार एनक्रिप्शन के लिए डेटा एनक्रिप्शन मानक किस रूप में उपयोग किया जाता है? कौन से रूप में उपयोग करते हैं? इनको कहते हैं गुप्त कुंजी क्रिप्टोग्राफी, ठीक है। उसके बाद है, मान लें एक्स जो है वाई को संदेश भेज रहा है और इस प्रक्रिया के दौरान एक्स और वाई जो है डेटा एनक्रिप्शन और डिक्रिप्शन के लिए विभिन्न कुंजियों का उपयोग करते हैं। वे किस प्रकार की एनक्रिप्शन डिक्रिप्शन तकनीकों का उपयोग कर रहे हैं? तो वे कौन सी तकनीकों का उपयोग कर रहे हैं? सार्वजनिक कुंजी एनक्रिप्शन या फिर डिक्रिप्शन तकनीक का, ठीक है, बी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट है, सबसे पहले इस्तेमाल की जाने वाली सार्वजनिक कुंजी क्रिप्टोग्राफी जो है एल्गोरिथम क्या है? क्रिप्टोग्राफी एल्गोरिथम ये आपका आर एस से होता है दोस्तों। क्या होता है? आर एस से। एम डी फाइव जो होता है संदेश डाइजेस्ट एल्गोरिथम, ठीक है, कि एम डी फाइव को बोलते हैं। एक क्रिप्टोग्राफिक हैश फंक्शन है जिसका आउटपुट मान कितना बिट हैश मान है, तो इसका जो आउटपुट मान होता है ये आपका 128 बिट होता है, ठीक है। उसके बाद है नेटवर्क प्रदर्शन को किन मूलभूत तरीकों से मापा जाता है? नेटवर्क प्रदर्शन को तो ये मापा जाता है बैंडविड्थ और विलंबता से, ठीक है। बैंडविड्थ और थ्रूपुट अलग अलग शब्द हैं, औचित्य स्पष्ट करें। तो कौन कौन से शब्द हैं इनको देखिए। नहीं, दोनों अलग अलग शब्द हैं क्योंकि बैंडविड्थ आवर्ती बैंड की चौड़ाई की माप है और जो थ्रूपुट सिस्टम होता है ये सिस्टम के मापा प्रदर्शन को संदर्भित करता है। सी ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। उसके बाद है यदि कुल विलंबता शब्द का प्रसार संचारण और कतार के कुल के रूप में से परिभाषित किया जाता है और प्रचार और संचारण की गणना कैसे की जाती है, तो कैसे की जाती है ये? ये होती है आपकी प्रचार इज इक्वल टू प्रकाश की दूरी बटे गति, संप्रेषण होता है आकार बटे बैंडविड्थ, ठीक है, बी ऑप्शन। उसके बाद है थ्रूपुट संबंध जो है निम्नलिखित व्यंजक द्वारा दिया जाता है। किसके द्वारा दिया जाता है? ये दिया जाता है ऑप्शन डी स्थानांतरण समय is equal to R T T plus one बटे बैंडविड्थ गुणा में स्थानांतरण आकार। यदि कंप्यूटर अचानक एक त्रुटि संदेश डिस्क बूट विफलता प्रदर्शित करता है तो मूल समस्या निवारण तकनीकें क्या हैं? तो ऐसा अगर कंप्यूटर आपके सामने शो कर रहा है तो क्या होता है, बायोस सेटअप पर जाएं, बायोस क्या होता है बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम, इस सेटअप पर जाएं और बूट ऑर्डर अनुक्रम को ठीक करें, ये ऑप्शन सही हो जाएगा। उपयोगकर्ता एक और मास्टर बूट रिकॉर्ड बनाना चाहता है और ड्राइव कॉन्फ़िगरेशन सुधार और मरम्मत पर परिवर्तन भी करना चाहता है, तो वह ये कैसे करेगा? तो इसके लिए क्या करना होगा उसको, उपयोगकर्ता कमांड प्रॉम्प्ट पर फिक्सम्बर कमांड का उपयोग करेगा, ठीक है, ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद है उपयोगकर्ता को बी एस ओ डी त्रुटि का सामना करना पड़ता है जिसके कारण सिस्टम बंद हो जाता है और अप्रत्याशित रूप से पुनरारंभ होता है, तो वह इसका निवारण कैसे करेगा, कैसे कर पाएगा इसका निवारण? इसके लिए उपयोगकर्ता सिस्टम को सुरक्षित मोड में शुरू करके या सिस्टम पुनर्स्थापना प्रक्रिया शुरू करके इस समस्या का यानी कि कंप्यूटर को जो है वो आप रिस्टार्ट कर दें। अगर आपके सामने ऐसी सिचुएशन आती है तो कंप्यूटर को रिस्टार्ट कर दें। उपयोगकर्ता डिवाइस विफलता का सामना करना पड़ता है, वह इसका निवारण कैसे करेगा, कैसे होगा इसका निवारण? देखिए उपयोगकर्ता को समस्या की पहचान करने के लिए हार्डवेयर, ऑप्शन सी हो जाएगा।
दिए गए घटकों में से किसका एक नेटवर्क के रूप नेटवर्क के एक कंप्यूटर को दूसरे कंप्यूटर से जोड़ने के लिए उपयोग किया जाता है? तो नेटवर्क की बात कर रहे हैं यहाँ पे, तो ये हो जाएगा आपको option B network interface card के दो, बी ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। आप गंतव्य कंप्यूटर पर एक संदेश देना चाहते हैं जो एक नेटवर्क में मौजूद है जिसमें कई डिवाइस जुड़े हुए हैं। इसे प्राप्त करने के लिए आप दिए गए घटकों में से किसका उपयोग करेंगे? तो किसका उपयोग करेंगे दोस्तों? हम करेंगे यहाँ पे स्विच का, सी ऑप्शन, ठीक है। स्विच दबाते ही सभी के पास जो है वो सूचना पहुँच जाएगी। किसी स्थानीय कनेक्शन को इंटरनेट कनेक्शन से जोड़ने के लिए दिए गए हार्डवेयर घटकों में से किसका उपयोग किया जाएगा? तो ये किया जाएगा दोस्तों किसका? ऑप्शन कौन सा हो जाएगा इनमें से? ए हो जाएगा राउटर का, ठीक है। उसके बाद है एक कंप्यूटर मोडेम का उपयोग करके टेलीफोन लाइन पर इंटरनेट से जुड़ा हुआ है, तो मोडेम का कार्य क्या है? मोडेम का कार्य क्या होता है दोस्तों? मोडेम का कार्य होता है टेलीफोन लाइनों पर एनालॉग सिग्नल के लिए डिजिटल डेटा ट्रांसफ़र करना, ठीक है, डी ऑप्शन हो जाएगा। आप दूरस्थ उपयोगकर्ता को जोड़ने के लिए वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क वीपीएन का उपयोग करते हैं, तो वीपीएन के लिए कौन सा विकल्प सही है? वीपीएन की बात करें तो यहाँ पे एक वीपीएन तीसरे पक्ष के वीपीएन सेवा से दूरस्थ उपयोगकर्ता के लिए इंटरनेट के माध्यम से रूट किए गए आभासी कनेक्शन का उपयोग करता है, तो बी ऑप्शन इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद आप एक स्कूल में कंप्यूटर बाई उपकरणों को जोड़ना चाहते थे, इस परिदृश्य में किस प्रकार के नेटवर्क का उपयोग किया जाता है? तो इस प्रकार के जो परिदृश्य हैं वहाँ पे आपका लैन लोकल एरिया नेटवर्क का उपयोग होगा, ए ऑप्शन का, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है, एक नेटवर्क उसी शहर में एक बड़े भौगोलिक क्षेत्र को कवर करता है जो टेलीफोन एक्सचेंज लाइनों के माध्यम से विभिन्न लाइन को इंटरकनेक्ट करके एक बड़ा नेटवर्क बनाता है, तो नेटवर्क के प्रकार को कैसे पहचानेंगे? इसके लिए बात करें मेट्रोपॉलिटन, ठीक है, जो मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क है इसका उपयोग किया जाता है इसमें, ठीक है। यदि आप किसी भवन के भीतर विभिन्न कंप्यूटरों को जोड़ने के लिए वायरलेस कनेक्शन का उपयोग करना चाहते हैं तो आप किस प्रकार के कनेक्शन का उपयोग करेंगे? अगर आप वायरलेस कनेक्शन करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको वायरलेस लोकल एरिया नेटवर्क का उपयोग करना होगा, ठीक है। किस प्रकार के फायरवॉल को पाइप प्रॉक्सी कहा जाता है? पाइप प्रॉक्सी, पाइप प्रॉक्सी होता है आपका सर्किट स्तर गेटवे, ठीक है, डी ऑप्शन हो जाएगा। खालिस्तान एक नेटवर्क में पैकेट की गति को नियंत्रित करने के लिए पैकेट फिल्टरिंग करते हैं, तो पैकेट की गति को नियंत्रित करने के लिए किसका उपयोग करेंगे? एक्सेस कंट्रोल लिस्ट का दोस्तों, बी ऑप्शन हो जाएगा। आप अपने डेटा को एनक्रिप्ट करने के लिए सार्वजनिक कुंजी एनक्रिप्शन का उपयोग करना चाहते थे, दिए गए तकनीकों में से आप किसका उपयोग करेंगे? तो हम उपयोग करेंगे दोस्तों आर एस ए का। किसका? आर एस ए का। आप डेटा गोपनीयता सुनिश्चित करने के लिए संदेश डाइजेस्ट तकनीक का उपयोग करा, करना चाहते हैं और इसे किसी अन्य उपयोगकर्ता को भेज सकते हैं। इस तकनीक के लिए दिए गए विकल्पों में से कौन सा विकल्प सही नहीं है? तो कौन सा नहीं हो जाएगा इनमें से? वास्तविक डेटा को एनक्रिप्ट करके रिकवर को भेजा जाता है, ये गलत है इसमें, बी ऑप्शन, ठीक है। उसके बाद जब सिस्टम की हर एक फाइल और फोल्डर का बैकअप लिया जाता है तो इसे क्या कहा जाता है? तो इसको बोलते हैं दोस्तों पूर्ण बैकअप, ठीक है, कंप्लीट बैकअप इसको हम बोलेंगे।
Amazon S three online backup और डेटा संग्रह के लिए अमेजॉन वेब सर्विसेज द्वारा एक वेब आधारित क्लाउड स्टोरेज सेवा है। एस थ्री का संक्षिप्त क्या है? एस थ्री किसको बोलेंगे? एस थ्री बोलते हैं सिंपल स्टोरेज सर्विस को दोस्तों। क्या होती है? Simple storage service, triple S जिसको हम बोलते हैं। एक ही समय में अन्य सभी ड्राइव में कौन सा R A I D configuration data mirror किया जाता है? तो ये किया जाता है आपका कौन सा R A I D one, ठीक है। उसके बाद है थ्री टू वन बैकअप नियम में नियम दो क्या दर्शाता है? तो इसमें जो है आपका ऑप्शन डी, डेटा को दो अलग अलग प्रकार के स्टोरेज में स्टोर करें, ये दर्शाता है, ठीक है। इंटरनेट में एक का विनिर्देश नीचे दिया गया है, ये दिया गया है यहाँ पे, ठीक है। तो दस जो है संख्या क्या इंगित करता है? इसमें दस का मतलब क्या है यहाँ पे? नेटवर्क की प्रसारण गति जो है वो दस मेगाबिट प्रति सेकंड है दोस्तों, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है नेटवर्क, आधुनिक इंटरनेट नेटवर्क और टेलीफोन संचार के लिए उपयोग किए जाने वाले एक ट्रांसमिशन मीडिया या डेटा केबल क्या है? तो जो बात करें इसकी तो ऑप्शन बी देखिए, मुड़ जोड़ी केबल्स, ठीक है, ये होता है मुड़ जोड़ी केबल्स। इंटरकनेक्शन इंटरनेट सेवा प्रदाताओं के लिए इस्तेमाल किया जाने वाला बीजीपी बोलने वाला राउटर है, तो ये हो जाएगा आपका कौन सा option? D option, internet provider border router. USB किसको संदर्भित करता है? यूएसबी करता है आपका किसको? मुड जोड़ी तार को, ठीक है। उसके बाद है सिंक डेटा संचार के लिए एक तत्व किसका दूसरा नाम है? किसका दूसरा नाम है ये? ये आपका रिसीवर का दोस्तों, ठीक है। खालिस्तान एक नेटवर्क सुरक्षा उपकरण है जिसे किसी निजी नेटवर्क से अनाधिकृत पहुंच को रोकने के लिए डिजाइन किया जाता है, तो इसको बोलते हैं क्या? फायरवॉल, ठीक है, ए ऑप्शन। किसी ऑपरेटिंग सिस्टम द्वारा डेटा संरचना में हर प्रक्रिया के बारे में जानकारी प्रदान, जानकारी बनाए रखने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो इसको बोलते हैं प्रक्रिया नियंत्रण। एक उपकरण जो कंप्यूटर जनित फाइल में वास्तविक चित्रों या दस्तावेजों को स्थानांतरित करता है तो उसे क्या कहेंगे? उसको बोलेंगे दोस्तों स्कैनर, ठीक है। निम्न में से क्या ऑपरेटिंग सिस्टम का कार्य नहीं है? तो इनमें से बात करें ऑपरेटिंग सिस्टम का काम कौन सा नहीं हो जाएगा? वायरस मैनेजमेंट इसका काम नहीं है, बाकी memory management, file management, process management तीनों इसके काम है। निम्नलिखित उपकरणों में से क्या इनपुट के साथ साथ एक आउटपुट डिवाइस भी है? इनपुट के साथ साथ आउटपुट ऐसा कौन सा डिवाइस है? तो जो टच स्क्रीन है ये इनपुट के साथ आउटपुट भी है दोस्तों, ठीक है। ईमेल भेजने और प्राप्त करने के लिए आपको अपने पहला ईमेल जो है खाता क्या करना होगा? सबसे पहले तो आपको लॉगिन करना होगा, तभी आप ईमेल कर पाएंगे दोस्तों, ठीक है।
या फिर किसी का अकाउंट चल रहा है तो सबसे पहले साइन आउट करेंगे उसको, ठीक है। साइन आउट करके फिर हम हमारे अकाउंट में लॉगिन करेंगे, फिर उस मेल जो वो कर पाएंगे। मदरबोर्ड के सामने एक खालिस्तान स्लॉट होता है जिसके उपयोग से वीडियो कार्ड, साउंड कार्ड और अन्य विस्तार कार्ड को मदरबोर्ड से जोड़ा जाता है। तो ये होता है आपका कौन सा ऑप्शन, परिधीय कार्ड, ए ऑप्शन, ठीक है। मॉनिटर जिनकी डेफिनेशन सबसे अधिक होती है वह खालिस्तान है। तो ये हो जाएगा आपका कौन सा ऑप्शन, इसका राइट आंसर तो अगले वीडियो में ही बता पाएंगे, ठीक है। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल के साथ बने रहें। जिसने भी चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले। आपका इस वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए धन्यवाद।